आइए एक और स्टॉक जिस पर रखनी है आपको नजर, जहां पर हम देख रहे हैं कि आज गिरावट थोड़ी बनी हुई है, tata Chemicals. इसकी अभी बात भी हो रही थी हमारे एक्सपर्ट्स के साथ, राय भी आई थी वागले साहब की, सेल कॉल दिया था वागले साहब ने, 900 तक के गिरावट की बात कर रहे थे, साढ़े तीन परसेंट नीचे। क्या हो गया tata Chemicals में जो इतनी बड़ी गिरावट आज आ रही है? आशीष है हमारे साथ तैयार बताने के लिए। आशीष, क्यों गिरा ये स्टॉक?
दीपांशु, सोडा ऐश की जो कीमतें हैं वो tata Chemicals ने साढ़े तीन परसेंट घटाई हैं, आज की खबर है। लेकिन खास बात है कि पिछले दो महीने से लगातार कीमतें घट रही हैं। आपको याद होगा कि इससे पहले सत्रह अप्रैल को एक अपडेट देकर मैंने आपको बताया था कि तीन से चार परसेंट कीमतें घटी है, तो लगातार दूसरा मंथ ऐसा है जहां पर कीमतें घटी गई हैं और काफी लंबे समय के बाद ऐसा हुआ है कि जो घरेलू बाजार में सप्लाई करते हैं इसमें कीमतें कटाई गई है। और जब इससे पहले भी अपडेट दिया था तब हमने आपको बताया था कि इनर मंगोलिया में जो कैपेसिटी एडिशन होने वाला है वो फाइनली हो चुका है। तो उसके चलते भी अगर आप देखें तो एक मेजर माना जा रहा है कि आ, सिर्फ डोमेस्टिक नहीं हो सकता है कि आगे जाकर इंटरनेशनल प्राइसिंग भी जो है वो थोड़ी सी कमजोर होती नजर आए, कीमतें वहां पर भी घटे। इनर मंगोलिया में करीब डेढ़ मिलियन टन के आसपास की जो सप्लाई है वो ऑलरेडी बढ़ चुकी है। चाइना में जो कीमतें हैं वहां पर भी गिरावट देखने को मिल रही है, जिसके चलते आप देखें इस स्टॉक के ऊपर दबाव बना हुआ, क्योंकि अब तक ट्रेंड ऐसा था कि लगातार कीमतें बढ़ती जा रही थी या फिर स्थिर थी। ये दूसरा मंथ ऐसा लगातार है जहां पर कंपनी ने कीमतें कट की। हालांकि दो चीज आपको ध्यान में रखनी होगी कि कीमतें इसके लिए कट की गई है कि जो इनका इनपुट कॉस्ट होता है इसमें भी आपको गिरावट देखने को मिली है, तो इसी को चलते ये बोल रहे हैं कि ग्राहकों को इन्होंने पास ऑन किया। तो मार्जिन पर ब्रोकरेज हाउस की जो रिपोर्ट्स अगर आप पढ़ें तो बोल रहे हैं कि कोई बड़ा इंपैक्ट आपको मार्जिन पर अभी फिलहाल दो कट्स के बाद देखने को नहीं मिलेगा। आगे और कीमतें घटाते कि नहीं ये आपको जरूर देखना पड़ेगा, लेकिन नुकसान होगा सीधे Tata Chemicals स्टॉक रिएक्ट भी कर रहा है। इसके अलावा डीसीडब्ल्यू, हालांकि स्टॉक में ज्यादा रिएक्शन नहीं है, जीएचसीएल, ये तीनों स्टॉक ऐसे हैं जो सोडा ऐश को प्रोड्यूस करते हैं तो इनको असर देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप इस खबर का फ्लिप साइड देखें तो किसी का नुकसान किसी का फायदा। लगातार अगर आप देखें तो जो बढ़ी हुई कीमतें थी ग्लास की, इससे जो लिकर कंपनीज है काफी परेशान थी। अब हो सकता है कि जो सोडा ऐश क्योंकि एक इनपुट कॉस्ट होता है, इसकी कीमतें घट रही हैं तो ग्लास की कीमतें भी घटेंगी, फायदा देखने को मिल सकता है यूबीएल, यूएसएल और साथ में रेडिको खैतान को, साथ में बोरोसिल लिमिटेड और एजीआई ग्रीन पैक, ये भी कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो आप अपने रडार पर रख सकते हैं।
हम्म, तो बाकी इन, इनका भी अब प्रेशर आएगा अगर यहाँ से tata Chemicals ने दाम घटाए तो।
tata Chemicals ने अगर कीमतें घटाई तो लिकर कंपनीज को बेनिफिट हो सकता है, क्योंकि ग्लास की कीमतें घट जाएंगी।
बेनिफिट हो सकता है, हाँ।
अभी पिछले दो क्वार्टर से हम देख रहे हैं कि सब कुछ बढ़िया चल रहा है, लेकिन उनका भी इनपुट कॉस्ट है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, मार्जिन टूट रहे हैं।
हम्म।
बाकी बोरोसिल लिमिटेड है, एजीआई ग्रीन पैक जो कि खुद बॉटल्स ही बनाता है, इनको एक थोड़ा सा बेनिफिट मिल सकता है।
हम्म।